जब से umar riaz की एलिमिनेशन की खबर आई है तब से मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा टूट गया है और ऐसा लगने लगा है कि ये जो रियलिटी शोज़ बनते हैं वो हम जैसे ऑडियंस के दिल को टुकड़े करने के लिए बनते हैं। हम जो अपने जो फेवरेट है उसे बिल्कुल अपना मानकर हमें उनके लिए जी जान लगा देते हैं, हम उसे आइडियल मानते हैं, हम उनके लिए एक फैमिली जैसा हो जाता है, हमारे लिए डेली रूटीन हो जाता है कि हमें देखना है, हमें सपोर्ट करना है उनको। हम रोज़ रात हम रोज़ रात टीवी के पास बैठ जाते हैं, वो टैप लेके बैठे रहते हैं, प्रोमो लेकर बैठे रहते हैं कि अभी प्रोमो में क्या हुआ, डिबेट ज्वाइन करते हैं, अपनी फीलिंग्स व्यक्त करते हैं। और ये बिग बॉस जहां उन्हें हमें प्यार दिखाने की बारी आती है तो वो अपना मुंह मोड़ लेते हैं। umar riaz किस साजिश का शिकार हो चुके हैं, एलिमिनेशन जिस वजह से उन्हें एलिमिनेट किया गया है, क्या वो पहली बार नहीं हुआ? बिग बॉस सीजन पंद्रह में गाली देना, अब्यूजिव होना, एक दूसरे को मारना, ये पहली बार तो नहीं हुआ ना। तो umar riaz के साथ ऐसा क्यों? पिछले कई हफ्तों से बार बार वार्निंग दी गई, जो कि हमें ऐसा कुछ देखने को मिला ही नहीं एपिसोड में, तो वार्निंग किस बात को दी जा रही थी? क्या umar riaz टॉप फाइव में नहीं थे? क्या मेकर्स एक मुद्दा ढूंढ रहे थे, एक पॉइंट ढूंढ रहे थे umar riaz को निकालने के लिए? वो टैप पे तीन से चार दिन पहले उनकी जर्नी वीडियो बना दी जाती है। क्या एक जो बंदा इतने अच्छे से गेम को खेलता है, कितना अच्छा इंसान है, क्या उसके साथ ये सही सही हुआ है? अरे यार, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर उसे क्यों निकाला गया है। एक इतना अच्छा बंदा, जासमीन भसीन लास्ट वीक एविक्ट कर दी गई, अभिनव शुक्ला के साथ अनफेयर होता है। हम हर बार अपना दिल टूटता है, हर सीजन किसी न किसी कंटेस्टेंट के साथ होता है और हमारा दिल टूटता है, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। पिछले सीजन में भी अभिनव को निकाला गया था, जो कि ये जनता के हाथ में होना चाहिए था क्योंकि ये रियलिटी शोज़ है। बट जनता कुछ नहीं करती है। हम जैसे जनता एक वीडियोस बना लेते हैं, ट्विटर पे ट्रेंड कर लेते हैं, अपने आंसू रोक लेते हैं, फिर हम अगले सीज़न का इंतज़ार करते हैं। क्या ये सिलसिला यूं ही चलता जाएगा? क्या हम ऑडियंस का दिल इसी तरीके से हर साल टूटता जाएगा? क्या कहते हो दोस्त, क्या कहते हो जो भी मेरा ये वीडियो देख रहा है, प्लीज़ कमेंट फास्ट।